निहाब जो दूसरा मेरा स्टॉक है वो दिगज स्टॉक एक्सचेंज है इस देश का और सबसे पुराना भी और जिस तरीके से हमने देखा पोस्ट कोवेड एडिशन्स हुए हैं क्लाइंट्स में और बीएसी नए ने प्रोडक्ट जो स्टॉक का नाम है वो है बीएसी और ज जो भी ट्रांजाक्शन हो रहे हैं मुझे लगा रहा है कि ट्रांजाक्शन की जो कॉस्ट है वो इनका रिवेन्यू है तो इनके रिवेन्यू देंदर बढ़ते वे दिख रहे हैं बीएसी के और ये भी अटकले लगाए जा रहे हैं कि बहुत जल्द एनेसी का भी एक जो आ करोड का दिखा रहा है तो regular EPS में विद्धी देखने को मिल रही है sales में profitability में विद्धी देखने को मिल रही है client additions हैं तो overall मुझे लगता है कि BSE जैसा stock जो है वो भारत की growth story से जुड़ा हुआ है तो अभी करीब करीब 2650 पे trade कर रहा है BSE अधी कोई साल भर के लिए इसको रख कंपनी है और भारत की अर्थ्यवस्ता और इसकी growth से जुड़ा जुड़ी हुई company है तो BSE में खरिदारी करने के लिए मैं recommend करूँ है तो आप sectors और stocks को अपने portfolio में जोड़ने की सोच रहे थे क्यों ना exchange को ही अपने portfolio का हिस्सा बनाय जाए क्योंकि इसकी growth की prospects भारत की economy से ज झाल झाल झाल